जय हिंद दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है हमारे इस घटना चक्र के पूर्वावलोकन सीरीज में। इसमें लोग भारतीय इतिहास कर रहे हैं। तो यहाँ हमारा दूसरा वीडियो लेक्चर होगा। पहले वीडियो लेक्चर में हम लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास से शुरू किया था, जिसमें पाषाण काल, संवैधानिक काल, वैदिक काल, बौद्धिक काल सब चल रहा था और इसी तरह से यह कंटिन्यू सेशन रहेगा और हम लोग इसे पूरा का पूरा बुक कंप्लीट करने वाले हैं। तो आपसे बस ये अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें उन लोगों तक जो इस बार का यूपी पीसीएस या फिर बीपीएससी प्री देने वाला है, उन तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएंगे ताकि उनके एग्जाम में भी यह वीडियो काफ़ी हेल्प कर सके, क्योंकि उनके एग्जाम में ये घटनाचक्र इतिहास की काफ़ी अहम भूमिका रहती है। तो उन तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएंगे और आप भी जरूर से जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज करें ताकि आपका रिवीजन अच्छे से हो सके और आप इसमें और अच्छा परफॉर्म कर सके। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक, जहाँ हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में छोड़ा था। तो यहाँ आ गया आज का हमारा क्वेश्चन है जहाँ हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में छोड़ा था। शुरू करने से पहले फिर से आपसे ये अनुरोध रहेगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें और कमेंट जरूर बताएं आपको हमारी यह पहल कैसी लग रही है और आप इसे कितने लाभान्वित हो रहे हैं। शुरू करते हैं। हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्व सर्वाधिक विकसित शैलीकृत चित्रकला स्थित है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा कार्ले में। हीनयान अवस्था की विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलीकृत चित्रगृह स्थित है कहाँ, तो सी ऑप्शन हो जाएगा कार्ले में। निम्नलिखित में से किस शैलीकृत गुफा में ग्यारह सिरों को बोधिसत्व का अंकन मिला है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा कन्हेरी। निम्नलिखित में से किस शैलीकृत गुफा को ग्यारह सिरों का बोधिसत्व का अंकन मिला है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा कन्हेरी में। विशुद्धिगम के रचयिता कौन है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध घोषा। विशुद्धिगम के रचयिता कौन है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा बुद्ध घोषा। प्रथम शताब्दी ईस्वी में किस भारतीय बौद्ध भिक्षु को चीन भेजा गया था, तो डी ऑप्शन हो जाएगा नागार्जुन। प्रथम शताब्दी ईस्वी में किस भारतीय बौद्ध भिक्षु को चीन भेजा गया था, तो डी ऑप्शन हो जाएगा नागार्जुन को। शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम महाप्रतिपादन किसके द्वारा करने वाला बौद्ध दार्शनिक का नाम है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा नागार्जुन। शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा नागार्जुन। नागार्जुन किस बौद्ध संप्रदाय के थे, तो सी ऑप्शन हो जाएगा माध्यमिक। नागार्जुन किस बौद्ध संप्रदाय के थे, तो सी ऑप्शन हो जाएगा माध्यमिक। फिर अगला प्रश्न है, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युगों पर विचार कीजिए, ऐतिहासिक व्यक्ति और किस रूप में जाने गए थे। तो इसमें देखना कौन सा सुमेलित है। अथर्ववेद जैन विद्वान यह गलत है, दिग्नाग बौद्ध विद्वान, नाथमुनि वैश्य विद्वान। तो सी ऑप्शन रहेगा, केवल इसमें दो युगम सही है, पहला इसमें युगम गलत है। आगे देखते हैं, बौद्ध शिक्षा का केंद्र है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा विक्रमशिला। बौद्ध शिक्षा का केंद्र क्या है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा विक्रमशिला। वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा गुजरात में। वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित है कहाँ, तो डी ऑप्शन हो जाएगा गुजरात में। नालंदा विश्वविद्यालय के स्थापक स्थापन का युग है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय के स्थापन का युग क्या है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे, तो बी ऑप्शन हो जाएगा कुमार गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा कुमार गुप्त।
नालंदा विश्वविद्यालय किसके लिए प्रसिद्ध था? तो सी ऑप्शन रहेगा बौद्ध धर्म दर्शन। नालंदा विश्वविद्यालय किसके लिए प्रसिद्ध था? तो सी ऑप्शन रहेगा बौद्ध धर्म दर्शन के लिए। यहाँ पर कथन कारण दिया हुआ है, तो बारहवीं शताब्दी के अंत तक नालंदा विश्वविद्यालय का पतन हो गया था, यह बिल्कुल सही है। महावीर को राजकीय प्रश्रय, महाविहार को राजकीय प्रश्रय मिलना बंद हो गया था, यह बिल्कुल सही है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है। फिर से बारहवीं शताब्दी के अंत तक नालंदा महाविहार का पतन हो गया था, यह बिल्कुल सही है। महाविहार को राजकीय प्रश्रय मिलना बंद हो गया था, यह भी बिल्कुल सही है। तो ए ऑप्शन हो जाएगा, दोनों ए और आर सही है और आर एक का सही व्याख्या करता है। आगे नवनालंदा महाविद्यालय किसके लिए विख्यात है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पाली अनुसंधान संस्थान के लिए। नवनालंदा महाविद्यालय महाविहार किसके लिए विख्यात है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पाली अनुसंधान संस्थान के लिए। निम्नलिखित में से कौन से बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान थे? तो इसमें हो जाएगा बी ऑप्शन दो तीन और चार, मतलब ताप और भोग के अति का परिहार, यह बिल्कुल गलत है। वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था, यह बिल्कुल सही है। कर्मकांडों की फलवता का निषेध, यह भी सही है। प्राणियों की हिंसा का निषेध, अहिंसा, यह भी बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन आएगा दो तीन और चार इसमें सही है। फिर से देखते हैं, वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था बिल्कुल सही, कर्मकांडों की फलवता का निषेध यह भी सही, प्राणियों का हिंसा का निषेध यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो तीन और चार। प्राचीन भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान था? तो ताप और भोग के अति का परिहार यह बिल्कुल गलत है। वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था यह बिल्कुल सही है। कर्मकांडों की फलवता का निषेध यह भी सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा दो और तीन इसमें सही है, पहला इसमें गलत है। निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? तो सी ऑप्शन आएगा आत्मदान आत्मदमन समान नहीं, बाकी हिंसा, वेदों के प्रति उदारता उदासीनता और रीति रिवाजों की अस्वीकृति यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा आत्मदमन। भगवान बुद्ध ने निम्नलिखित चार आर्य सत्यों का प्रतिपादन किया, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उन्हें सही क्रम में रखिए। तो पहले कौन हो जाएगा? पहले हो जाएगा दुख है, फिर हो जाएगा दुख का कारण है, फिर हो जाएगा दुख का निषेध है, और फिर हो जाएगा दुख निरोध का मार्ग है। ए ऑप्शन हो जाएगा ए डी बी सी। पहले दुख है, दुख का कारण है, दुख का निरोग है, निरोध है और दुख निरोध का मार्ग है, ए डी बी सी। बौद्ध तथा जैन दोनों ही धर्म विश्वास करते हैं, तो ए ऑप्शन आएगा कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही है। बौद्ध तथा जैन दोनों ही विश्वास करते हैं, तो ए ऑप्शन कर्म तथा पुनर्जन्म का सिद्धांत सही है। यहाँ पर कथन कारण दिया हुआ है पुनर्जन्म नहीं होता, यह बिल्कुल गलत है। आत्मा की सत्ता नहीं है, यह भी बिल्कुल गलत है। तो डी ऑप्शन आएगा ए गलत है किंतु आर सही है। अच्छा आर सही है, इसमें आत्मा की सत्ता नहीं है। अगला है बौद्ध धर्म में विश्व बौद्ध धर्म के विषय में कौन सा कथन सही है? तो इसमें देखना कौन सा कथन सही है। उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया, यह बिल्कुल सही है। उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी, यह भी सही है। उसने कुछ एक शिल्पों को निम्न माना, यह भी सही है। तो सी ऑप्शन आएगा एक दो और तीन, इसमें तीनों सही है। फिर से उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया, यह बिल्कुल सही है। उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी, यह बिल्कुल सही है। उसने कुछ एक शिल्पों को निम्न माना, यह भी सही है। तो सी ऑप्शन आएगा एक दो और तीन। आगे बौद्ध धर्म के विस्तार के कारणों में सम्मिलित थे कौन, क्या क्या सम्मिलित है?
तो धर्म की सादगी सम्मिलित थी, दलितों के लिए विशेष अपील सम्मिलित थी, धर्म की मिशनरी भावना सम्मिलित थी और स्थानीय भाषा का प्रयोग सम्मिलित था। दार्शनिकों द्वारा वैदिक भावना का सुदृढ़ता या गलत है तो सी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार इसमें सही है। फिर से धर्म की सादगी, दलितों के लिए विशेष अपील, धर्म की मिशनरी भावना और स्थानीय भाषा का प्रयोग, सी ऑप्शन हो जाएगा एक दो तीन चार। आगे है, आरंभिक मध्ययुगीन समय में बौद्ध धर्म का पतन किन कारण से शुरू हुआ? तो उस समय तक बुद्ध विष्णु के अवतार समझे जाने लगे और वैष्णव धर्म का हिंसा हिस्सा बन गए। ए ऑप्शन हो जाएगा केवल एक इसमें सही है। उस समय तक बुद्ध विष्णु के अवतार समझे जाने लगे और वैष्णव धर्म का हिस्सा बन गया। भारत में धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है देखना है। तो सैद्धांतिक और सममितीय जैन मत के संप्रदाय थे, या बिल्कुल गलत है। सर्वसतीवादियों की मान्यता थी कि दृग्विषय या फिनोमिना के अवयव पूर्णतः क्षणिक नहीं है, अपितु अव्यक्त रूप से सदैव विद्यमान रहते हैं, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें केवल दो सही है और पहला इसमें गलत है। आगे निम्न कथनों पर विचार कीजिए एवं चैत्य तथा बिहार में क्या अंतर है इसे चुनें। तो चैत्य तथा बिहार में अंतर है, चैत्य पूजा स्थल होती है जबकि बिहार निवास स्थान होता है, बी ऑप्शन। फिर से निम्न कथनों पर विचार कीजिए एवं चैत्य तथा बिहार में क्या अंतर है इसे चुनें। तो चैत्य पूजा स्थल होती है जबकि बिहार निवास स्थान। आगे प्रश्न है, भारतीय कला में स्तूप, चैत्य और बिहार का निर्माण निम्न में से किससे संबंधित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध धर्म से। भारतीय कला में स्तूप, चैत्य और बिहार का निर्माण निम्न में से किससे संबंधित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा बौद्ध धर्म से। कुछ शैलीकृत बौद्ध गुफाओं को चैत्य कहते हैं जबकि अन्य को विहार। दोनों में क्या अंतर है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा चैत्य पूजा स्थल होता है जबकि बिहार बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान होता है। कुछ शैलीकृत बौद्ध गुफाओं में चैत्य कहते हैं जबकि अन्य को बिहार कहते हैं। दोनों में क्या अंतर है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा चैत्य पूजा स्थल होती है जबकि बिहार बौद्ध भिक्षुओं का निवास स्थान होता है। आगे निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसमें से सही कथन कौन सा है देखना है, तो आइए देख लेते हैं। पश्चिमी गोदावरी जिले के गुंटुपल्ली में प्रारंभिक चैत्यगृह और बिहार चट्टानों को काटकर बनाया गया, यह बिल्कुल सही है। पूर्वी दक्कन में चैत्य और बिहार साधारणतः चट्टानों को काटकर बनाया गया, यह भी सही है। तो सी ऑप्शन रहेगा एक और दो इसमें दोनों सही है। फिर से देखते हैं, पश्चिमी गोदावरी जिले के गुंटुपल्ली में प्रारंभिक चैत्यगृह और बिहार चट्टानों को काटकर बनाया गया, यह बिल्कुल सही है। पूर्वी दक्कन के चैत्य और बिहार साधारणतः चट्टानों को काटकर बनाया गया, यह भी बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन रहेगा एक और दो इसमें दोनों सही है। आगे है ध्यान कटक जो महासंधिकों के अधीन एक प्रमुख बौद्ध केंद्र के रूप में समृद्ध हुआ, निम्नलिखित में से किस एक क्षेत्र में अवस्थित था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आंध्र। ध्यान कटक जो महासंघिकों के अधीन एक प्रमुख बौद्ध केंद्र के रूप में समृद्ध हुआ, निम्नलिखित में से किस किस एक क्षेत्र में अवस्थित था? तो ए ऑप्शन है आंध्र। सुल्तानी युद्ध में बौद्धों की कौन सी शाखा सबसे प्रभावशाली थी? तो सी ऑप्शन होगा वज्रयान। सुल्तानी युग में बौद्धों की कौन सी शाखा सबसे प्रभावशाली थी? तो वज्रयान। आ गया जैन धर्म। तो आइए इससे जुड़े प्रश्नों को एक एक करके हम लोग देख लेते हैं जैन धर्म के बारे में।
पहला प्रश्न, जैन धर्म के संस्थापक थे तो डी ऑप्शन हो जाएगा ऋषभ देव। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे तो डी ऑप्शन ऋषभ देव। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे तो बी ऑप्शन हो जाएगा ऋषभ देव। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे तो ऋषभ देव। जैन तीर्थकार पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित थे तो ए ऑप्शन हो जाएगा वाराणसी। जैन तीर्थकार पार्श्वनाथ निम्नलिखित स्थानों में से मुख्यतः किससे संबंधित थे तो ए ऑप्शन हो जाएगा वाराणसी। सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है यहाँ पे तीर्थकार और प्रतीक लक्षण, तो आदिनाथ हो जाएंगे वृषभ, मल्लीनाथ हो जाएंगे जलकलश, पार्श्वनाथ हो जाएंगे सर्प और संभवनाथ हो जाएंगे अश्व। ए ऑप्शन हो जाएगा एक चार तीन दो, एक चार तीन दो। फिर से देखते हैं, आदिनाथ हो जाएंगे वृषभ, मल्लीनाथ हो जाएंगे जलकलश, मल पार्श्वनाथ हो जाएंगे सर्प और संभवनाथ हो जाएंगे अश्व। फिर से सुमेलित करने के लिए दिया हुआ, आइए मिला देते हैं। पार्श्वनाथ हो जाएंगे सर्प, आदिनाथ हो जाएंगे वृषभ, महावीर हो जाएंगे सिंह और शांतिनाथ हो जाएंगे हिरण। फिर से पार्श्वनाथ हो जाएंगे सर्प, सर्प, आदिनाथ हो जाएंगे वृषभ, महावीर हो जाएंगे सिंह और शांतिनाथ हो जाएंगे हिरण। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक युगम सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऋषभनाथ अष्टपाद बिल्कुल सही है, वसुपूज्य समेदर शिखर यह बिल्कुल गलत है, नेमिनाथ ऊर्जा यंत्र यह बिल्कुल सही है, महावीर पावापुरी यह भी सही है। बी ऑप्शन इसमें गलत है, वसुपूज्य समेत शिखर। अगला मिलान करने के लिए दिया हुआ, आइए मिला कर लेते हैं एक एक करके। श्रावस्ती हो जाएगा संभवनाथ, काकंदी हो जाएगा सुविधिनाथ, अयोध्या हो जाएगा ऋषभनाथ और पभोसा हो जाएगा पद्म प्रभु। सी ऑप्शन हो जाएगा चार तीन एक दो, चार तीन एक दो। फिर से श्रावस्ती हो जाएगा संभवनाथ, कांकदी हो जाएगा सुविधिनाथ, अयोध्या हो जाएगा श्रवण ऋषभनाथ और परोसा हो जाएगा पद्म प्रभु। अगला प्रश्न, निम्नलिखित तीर्थंकरों पर विचार कीजिए तथा उनको सही कालानुसार व्यवस्थित कीजिए। नीचे दिए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो आइए एक एक करके देख लेते हैं। पहले हो जाएंगे अभिनंदन, फिर हो जाएंगे पद्म प्रभु, फिर हो जाएंगे विलमनाथ, फिर हो जाएगा मनु सुब्रत नाथ। ए ऑप्शन एक चार दो तीन, एक चार दो तीन। अगला प्रश्न, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा कुंडलग्राम। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ए ऑप्शन कुंडलग्राम। कुंडलपुर जन्म स्थान है तो सी ऑप्शन हो जाएगा महावीर स्वामी का। कुंडलपुर जन्म स्थान किसका है? तो सी ऑप्शन महावीर स्वामी का। जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ स्थित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पावापुरी। जैन धर्म के प्रवर्तक महावीर जी का मोक्ष स्थान कहाँ स्थित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पावापुरी। महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पावापुरी। महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई? तो सी ऑप्शन हो जाएगा पावापुरी। वर्धमान महावीर के संबंध में क्या सही नहीं है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा उन्होंने अपने जीवन काल में विवाह नहीं किया, यह बिल्कुल गलत है। बाकी उन्होंने चौ-, उन्हें चौबीसवां और अंतिम तीर्थकार माना जाता है, यह बिल्कुल सही है। उनकी माता लिच्छवी के राजा चेतक की बहन थी, यह बिल्कुल सही है। उन्होंने पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में पटना के नज़दीक पावापुरी में देहांत किया, यह बिल्कुल सही है।
तो सी ऑप्शन इसमें गलत है, उन्होंने अपनी जीवन काल में विवाह नहीं किया, यह बिल्कुल गलत है। तीर्थांकर शब्द संबंधित है तो डी ऑप्शन होगा जैन धर्म से। तीर्थांकर शब्द संबंधित है किससे? तो डी ऑप्शन होगा जैन से। जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन था? तो सी ऑप्शन होगा महावीर। जैन तीर्थंकरों के क्रम में अंतिम कौन था? तो सी ऑप्शन होगा महावीर। निम्नलिखित में से कौन सा जैन तीर्थंकर नहीं था? तो डी बी ऑप्शन हो जाएगा ना, नाथ मुनि नहीं थे, बाकी चंद्रप्रभु, नेमी और संभव थे। बी ऑप्शन नाथ मुनि नहीं थे। प्रभासगिरी जिनका तीर्थ स्थल है वह है बी ऑप्शन जैव जैन। प्रभासगिरी जिनका तीर्थ स्थल है वह कौन है? तो बी ऑप्शन रहेगा जैन। जैन धर्म के पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो सी ऑप्शन रहेगा कैवल्य। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो सी ऑप्शन रहेगा कैवल्य। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? तो ए डी ऑप्शन रहेगा ऋजुपालिका। महावीर स्वामी को किस नदी के तट पर ज्ञानोदय प्राप्त हुआ था? तो डी ऑप्शन रहेगा ऋजुपालिका। त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारण, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिमा है वह है? तो सी ऑप्शन रहेगा जैन धर्म। त्रिरत्न सिद्धांत सम्यक धारण, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान जिस धर्म की महिमा है वह कौन सा? तो सी ऑप्शन रहेगा जैन धर्म। त्रिरत्न या तीन रत्न जैसी सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा जैन धर्म से। त्रिरत्न या तीन रत्न जैसे सटीक ज्ञान, सच्ची आस्था और सटीक क्रिया निम्न में से किससे संबंधित है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा जैन धर्म से। कौन सा दर्शन त्रिरत्न को मानता है? तो सी ऑप्शन इसमें जैन दर्शन हो जाएगा डी ऑप्शन। आगे अनुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था तो सी ऑप्शन होगा जैन धर्म ने। अनुव्रत सिद्धांत का प्रतिपादन किया था किसने? तो सी ऑप्शन होगा जैन धर्म ने। स्यादवाद सिद्धांत है तो सी ऑप्शन होगा जैन धर्म का। स्यादवाद सिद्धांत किसका है? तो सी ऑप्शन होगा जैन धर्म का। स्यादवाद संबंधित है तो बी ऑप्शन होगा जैन से। स्यादवाद संबंधित है किससे? तो बी ऑप्शन होगा जैन से। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जैन धर्म से संबंधित है? तो अनेकांतवाद हो जाएगा और स्यादवाद हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जैन धर्म से संबंधित है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा एक और चार, मतलब अनेकांतवाद और स्यादवाद। जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण ए ऑप्शन हो जाएगा सार्वभौमिक विधान से होता है। जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण ए ऑप्शन हो जाएगा सार्वभौमिक विधान से हुआ है। अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किस क्रोड सिद्धांत पर द, एवं दर्शन है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जैन मत। अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किस क्रोड सिद्धांत एवं दर्शन है? तो बी ऑप्शन होगा जैन मत। जैन दर्शन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो आइए एक करके देख लेते हैं। जैन दर्शन दो मुख्य सिद्धांतों के इर्द गिर्द घूमता है, अर्थात अनेकांतवाद और स्यादवाद। और दूसरा है अनेकांतवाद के अनुसार प्रत्येक प्राणी में कई गुण होते हैं। वह स्थायी गुण जो किसी वस्तु की प्रकृति का निर्धारण करता है गुण कहलाता है। सी ऑप्शन रहेगा एक और दो, इसमें दोनों सही है। फिर से देखते हैं, जैन दर्शन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
जैन दर्शन दो मुख्य सिद्धांतों के इर्द गिर्द घूमता है, यथार्थ अर्थात अनेकांतवाद और स्यादवाद। यह बिल्कुल सही है। अनेकांतवाद के अनुसार प्रत्येक प्राणी में कई गुण होते हैं। वह वह स्थायी गुण जो किसी वस्तु या प्रकृति का नियम निर्माण करता है गुण कहलाता है। यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन रहेगा एक और दो इसमें दोनों सही है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता? तो बी ऑप्शन रहेगा जैन धर्म। निम्नलिखित में से कौन सा धर्म विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं करता? तो बी ऑप्शन रहेगा जैन धर्म। जैन धर्म की आधारभूत बिंदु हैं तो सी ऑप्शन हो जाएगा अहिंसा। जैन धर्म की आधारभूत बिंदु क्या है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा अहिंसा। यापनी किसका एवं संप्रदाय किसका एक संप्रदाय है? तो बी ऑप्शन होगा जैन धर्म का। यापनीय किसका एक संप्रदाय है? तो बी ऑप्शन होगा जैन धर्म का। भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? तो बी ऑप्शन होगा जैन मत से। भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? तो बी ऑप्शन होगा जैन मत से। निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? तो बारह उपंग चौदह पूर्व हो जाएंगे, सी ऑप्शन। निम्नलिखित में से सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है तो सी ऑप्शन होगा चौदह पूर्व। प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखे गए हैं? तो ए ऑप्शन रहेगा अर्धमगधी। प्रारंभिक जैन साहित्य निम्नलिखित में से किस भाषा में लिखे गए हैं? तो ए ऑप्शन रहेगा अर्धमगधी। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंधित होने के कारण जैन सिद्धांत क्षेत्र माना जाता है? तो सी ऑप्शन रहेगा सम्मेद शिखर। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्धांत क्षेत्र माना जाता है? तो सी ऑप्शन रहेगा सम्मेद शिखर। निम्नलिखित में से कौन सा आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं है? तो ए ऑप्शन रहेगा थोरी गाथा। निम्नलिखित में से कौन सा आरंभिक जैन साहित्य का भाग नहीं है? तो ए ऑप्शन रहेगा थोरी गाथा। जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे तो ए ऑप्शन रहेगा स्थूलभद्र। जैन संप्रदाय में प्रथम विभाजन के समय श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे तो ए ऑप्शन रहेगा स्थूलभद्र। भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था तो ए ऑप्शन रहेगा जमाली। भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो ए ऑप्शन रहेगा जमाली। महावीर के प्रथम अनुयायी कौन था? तो ए ऑप्शन रहेगा जमाली। महावीर का प्रथम अनुयायी कौन था? तो ए ऑप्शन रहेगा जमाली। किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ? तो डी ऑप्शन रहेगा पाटलिपुत्रा में। किस जैन सभा में अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ? तो डी ऑप्शन हो जाएगा पाटलिपुत्रा में। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जैन परिषद का आयोजन हुआ था? तो ए ऑप्शन रहेगा पाटलिपुत्रा। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम जैन परिषद का आयोजन हुआ था? तो ए ऑप्शन रहेगा पाटलिपुत्रा में। यहाँ पे कथन कारण दिया हुआ है।
श्वेतांबर धर्मसूत्र में बारह अंग सम्मिलित हैं, तो बिल्कुल सही है। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार इन अंगों का संकलन वल्लभी में आयोजित एवं एक धर्म सभा में किया गया, यह भी सही है। तो डी ऑप्शन हो जाएगा, कथन एक सही है लेकिन कथन दो गलत है। फिर से श्वेतांबर धर्मसूत्र में बारह अंग सम्मिलित है, यह बिल्कुल सही है। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार इन अंगों का संकलन पल्लवी में आयोजित एक धर्म सभा में किया गया था, यह भी बिल्कुल सही है, यह बिल्कुल गलत है। तो डी ऑप्शन होगा, कथन एक सही है लेकिन कथन दो गलत है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, इन कथनों में कौन सा सही है देखना है। तो वर्धमान महावीर की माता लिच्छवी के मुख्य चेटक की पुत्री थी, यह बिल्कुल गलत है। गौतम बुद्ध की माता कोलीय राजवंश की राजकुमारी थी, यह बिल्कुल सही है। तेरहवां तीर्थंकर पार्श्वनाथ बनारस से थे, यह बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन इसमें हो जाएगा, दो और तीन इसमें सही है। फिर से देखते हैं, तो गौतम बुद्ध की माता कोलीय राजवंश की राजकुमारी थी, बिल्कुल सही है। और तेईसवां तीर्थंकर पार्श्वनाथ बनारस से थे, यह भी बिल्कुल सही है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा, दो और तीन इसमें सही है। अगला प्रश्न, प्राचीन जैन धर्म के संबंध में निम्न कथनों में कौन सा कथन सही है? तो सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। प्रथम शतक ईसा पूर्व में जैन धर्म को कलिंग के राजा खारवेल का समर्थन मिला। प्राचीन जैन धर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। प्रथम शतक ईसा पूर्व में जैन धर्म को कलिंग राजा कलिंग के राजा खारवेल का समर्थन मिला। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जैन सिद्धांत के अनुरूप है? तो इसमें देखते हैं कौन कौन सा है। तो पहला हो जाएगा कर्म को विनिष्ट करने की सुनिश्चित मार्ग तत्पश्चात है, यह बिल्कुल सही है। प्रत्येक वस्तु में चाहे वह सूक्ष्मतम कण हो आत्मा होती है, यह बिल्कुल सही है। कर्म आत्मा का विनाशक है और आवश्यक इसका अंत करना चाहिए, यह भी बिल्कुल सही है। तो डी ऑप्शन होगा एक दो और तीन इसमें सही है, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न, समाधि मरण किस दर्शन से संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जैन दर्शन से। समाधि मरण किस दर्शन से संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जैन दर्शन से। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो दक्षिण भारत में इक्ष्वाकु शासक बौद्ध मत के विरोधात्मक थे, यह बिल्कुल गलत है। पूर्वी भारत में पाल शासक बौद्ध मत के समर्थक थे, यह बिल्कुल सही है। तो बी ऑप्शन हो जाएगा, केवल दो इसमें सही है, पहला इसमें गलत था। आजीवक संप्रदाय के संपादक थे, तो सी ऑप्शन हो जाएगा मखली गोसल। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो सी ऑप्शन हो जाएगा मखली गोसल। निम्न से किससे किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ होता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा आजीवकों ने। निम्नलिखित में से किसने प्रतिपादित किया कि भाग्य ही सब कुछ निर्धारित करता है, मनुष्य असमर्थ होता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा आजीवकों ने। संप्रदाय जो नियति की अटकला में विश्वास करता है तो बी ऑप्शन हो जाएगा आजीवक। संप्रदाय जो नियति की अटलता में विश्वास करता है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा आजीवक। आत्मा केवल जंतु और पादप जीव की संपदा नहीं है, बल्कि शिलाओं, प्रवाहित जलधाराओं और अन्य अनेक प्राकृतिक वस्तुओं में भी है, जिन्हें अन्य धार्मिक संप्रदाय जीवित नहीं मानते हैं। उपयुक्त कथन प्राचीन भारत के निम्नलिखित में से किस एक धार्मिक संप्रदाय के एक मूलभूत विश्वास को प्रतिबिंबित करता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जैन परंपरा। फिर से, आत्मा केवल जंतु और पादप जीव की संपदा नहीं है, बल्कि शिलाओं, प्रवाहित जलधाराओं और अन्य अनेक प्राकृतिक वस्तुओं की की भी है, जिन्हें अन्य धार्मिक संप्रदाय जीवित नहीं मानते। उपयुक्त कथन प्राचीन भारत के निम्नलिखित में से किस एक धार्मिक संप्रदाय की एक मूलभूत विश्वास में प्रतिबिंबित करता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा जैन परंपरा। यहाँ पर मिलान करने के लिए दिया हुआ है आचार्य और सिद्धांत, तो एक एक करके मिलान कर लेते हैं। लकुलिश था पशुपत, नागार्जुन है शून्यवाद, भद्रबाहु जैन और गोशाल है आजीवक। बी ऑप्शन तीन दो चार एक, तीन दो चार एक। फिर से लकुलिश हो जाएगा पशुपत, नागार्जुन हो जाएगा शून्यवाद, भद्रबाहु हो जाएगा जैन और गोसल हो जाएगा आजीवक। अगला है बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आजीवकों ने। बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा आजीवकों ने। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैन दोनों ही प्रसिद्ध तीर्थस्थली हैं, तो बी ऑप्शन हो जाएगा कौशाम्बी। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैन दोनों ही प्रसिद्ध तीर्थस्थली हैं, कहाँ के? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कौशाम्बी। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो श्रवण बेलगोला स्थित गोमतेश्वर की प्रतिमा जैनियों की अंतिम तीर्थकर को दर्शाती है, यह बिल्कुल गलत है। भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ अरुणाचल प्रदेश में है, यह बिल्कुल सही है। खजुराहो के मंदिर चंदेल राजाओं द्वारा बनाया गया, यह भी सही है। होयसलेश्वर मंदिर शिव को समर्पित है, यह भी सही है। तो ये ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। श्रावस्ती स्थित गोमतेश्वर की प्रतिमा जैनियों की अंतिम तीर्थकर को दर्शाती है, यह बिल्कुल गलत है। श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? तो ये ऑप्शन हो जाएगा चामुंड राय ने। श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? तो ये ऑप्शन हो जाएगा चामुंड राय ने। महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बाहुबली। महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? तो ये ऑप्शन हो जाएगा बाहुबली के लिए। अगला है शैव तथा भागवत धर्म। तो आइए क्या करके इसके प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न, प्राचीन भारत के विश्वोत्पत्ति मतलब कॉस्मोजेनिक विषयक धारणाओं के अनुसार चार युगों के चक्र का क्रम इस प्रकार है। तो सी ऑप्शन हो जाएगा, पहला है कृत, फिर त्रेता, फिर द्वापर, फिर कलियुग। फिर से पहला है कृत, फिर त्रेता, फिर द्वापर, फिर कलियुग। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मतमयूर। निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन भारत में शैव संप्रदाय था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा मतमयूर।
अर्धनारीश्वर मूर्ति के में आधा शिव और आधी पार्वती प्रतीक है, तो सी ऑप्शन देवी और उसकी शक्ति के योग। अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव तथा आधी पार्वती प्रतीक है किसका? तो सी ऑप्शन हो जाएगा देवी और उसकी शक्ति का योग। नायनार कौन थे? तो ए ऑप्शन हो जाएगा शैव। नायनार कौन थे? तो ए ऑप्शन हो जाएगा शैव। नायनार कौन थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा शैव धर्मा धर्मानुयायी। नायनार कौन थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा शैव धर्मानुयायी। निम्नलिखित में से कौन अलवार संत नहीं था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा तिरुज्ञान। निम्नलिखित में से कौन अलवार संत नहीं थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा तिरुज्ञान। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका देन अत्यधिक था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका देन अत्यधिक था? तो डी ऑप्शन हो जाएगा गुप्त। आगे है भागवत धर्म के प्रवर्तक थे, तो बी ऑप्शन हो जाएगा कृष्ण। भागवत धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो बी ऑप्शन हो जाएगा कृष्ण। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन मिलता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा छंदोग्य उपनिषद। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन मिलता है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा छंदोग्य उपनिषद। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? तो ए ऑप्शन हो जाएगा भागवतों ने। वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने आरंभ की? तो ए ऑप्शन हो जाएगा भागवतों ने। निम्नलिखित में से किस देवता को कला में हल लिए प्रदर्शित किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बलराम। निम्नलिखित में से किस देवता को कला में हल लिए प्रदर्शित किया गया? तो बी ऑप्शन हो जाएगा बलराम। भागवत संप्रदाय के में भक्ति के रूप की संख्या है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा नौ। भागवत संप्रदाय में भक्ति के रूपों की संख्या कितनी है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा नौ। हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा केवल वासुदेव से। हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है किससे? तो डी ऑप्शन हो जाएगा केवल वासुदेव से। भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेखीय साक्ष्य है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा हेलियोडोरस के वासनगर अभिलेख। भागवत धर्म से संबंधित प्राचीनतम अभिलेख साक्ष्य है किसके? तो बी ऑप्शन हो जाएगा हेलियोडोरस के बेसनगर अभिलेख। भागवत धर्म का ज्ञान सर्वप्रथम अभिलेखीय साक्ष्य है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ। भागवत धर्म का ज्ञान सर्वप्रथम अभिलेखीय साक्ष्य है किसका? तो सी ऑप्शन होगा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ। बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा तक्षशिला। बेसनगर अभिलेख का हेलियोडोरस कहाँ का निवासी था? तो बी ऑप्शन हो जाएगा तक्षशिला। विष्णु के किस अवतार को सागर से पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा वराह। विष्णु के किस अवतार को सागर से पृथ्वी का उद्धार करते हुए अंकित किया गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा वराह। भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदाय में कौन सा विभेद लक्षण है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा वेदों की प्रामाणिकता में आस्था। भारत में आस्तिक और नास्तिक संप्रदायों में से कौन सा विभेदक लक्षण है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा वेदों की प्रामाणिकता में आस्था। निम्नलिखित में से कौन मोक्ष का साधन के रूप में ज्ञान, क्रम, कर्म तथा भक्ति को समान महत्व देता है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा भागवत गीता।
निम्नलिखित में से कौन सा मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म तथा भक्ति को समान महत्व देता है? तो सी ऑप्शन भागवत गीता। अधोलिखित में से कौन सा एक गीत गीता का मुख्य शिक्षा है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा निष्काम कर्मयोग। निम्नलिखित में से कौन सा एक गीता का मुख्य शिक्षा है? तो निष्काम कर्मयोग। भारतीय संस्कृति में निम्न में से किसे अनाग कहा गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा काम को। भारतीय संस्कृति में निम्न में से किसे अनंग कहा गया? तो सी ऑप्शन हो जाएगा काम को। निम्नलिखित में से कौन प्रार्थना शास्त्री में सम्मिलित नहीं है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा भागवत। निम्नलिखित में से कौन प्रार्थना त्रयी में सम्मिलित नहीं है? तो सी ए ऑप्शन हो जाएगा भागवत। वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया था, तो डी ऑप्शन हो जाएगा नैमिषारण्य। वह प्राचीन स्थल जहाँ साठ हजार मुनियों की सभा में संपूर्ण महाभारत कथा का वाचन किया गया, तो डी ऑप्शन हो जाएगा नैमिषारण्य। रामायण के किस कांड में राम और हनुमान जी पहली भेंट का वर्णन है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा किष्किंधा कांड। रामायण के किस कांड में राम और हनुमान जी की पहली भेंट का वर्णन है? तो ए ऑप्शन हो जाएगा किष्किंधा कांड। कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा शाक्त। कालिका पुराण किस धर्म से संबंधित है? तो बी ऑप्शन हो जाएगा शाक्त। यहाँ पर सुमेलित करने के लिए दिया हुआ है देवता और पहचान, तो शिव का हो जाएगा त्रिशूल, विष्णु का हो जाएगा चक्र, गणेश का हो जाएगा रस्सी या फंदा और सरस्वती का हो जाएगा वीणा। बी ऑप्शन हो जाएगा दो एक चार तीन, दो एक चार तीन। पुरी में रथ यात्रा किससे के सम्मान में निकाली जाती है? तो सी ऑप्शन हो जाएगा भगवान जगन्नाथ के। पुरी में रथ यात्रा किसके सम्मान में निकाली जाती है? तो सी ऑप्शन होगा भगवान जगन्नाथ के। नासिक में कुंभ मेला निम्न में से किस एक नदी के तट पर लगता है? तो डी ऑप्शन हो जाएगा गोदावरी नदी। नासिक में कुंभ मेला निम्न में से किस एक नदी के तट पर लगता है? तो डी ऑप्शन होगा गोदावरी नदी। नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों ने भक्ति धर्म के किस क्षेत्र में लोकप्रिय बनाया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उत्तर भारत। नाथपंथियों, सिद्धियों और योगियों ने भक्ति धर्म को किस क्षेत्र में लोकप्रिय बनाया? तो ए ऑप्शन हो जाएगा उत्तरी भारत। यहाँ पे मिलान करने के लिए दिया हुआ सूची एक को सूची दो से, आइए मिलान कर लेते हैं क्या करके। तो जैन धर्म हो जाएगा पावापुरी, हिंदू धर्म हो जाएगा वाराणसी, इस्लाम धर्म हो जाएगा मदीना और ईसाई धर्म हो जाएगा वेटिकन। सी ऑप्शन हो जाएगा तीन चार एक दो, तीन चार एक दो। फिर से जैन धर्म हो जाएगा पावापुरी, हिंदू धर्म हो जाएगा वाराणसी, ईसाई धर्म हो जाएगा मदीना और ईरा ईसाई धर्म हो जाएगा वेटिकन सिटी। सी ऑप्शन तीन चार एक दो। अगला चैप्टर हमारा छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में राजनीतिक दिशा। तो आइए क्या करके इसके प्रश्नों को भी देख लेते हैं।
पहला प्रश्न, भारत के प्राचीनतम प्राप्त सिक्के हैं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा चांदी के। भारत के प्राचीनतम प्राप्त सिक्के किसके हैं, तो डी ऑप्शन हो जाएगा चांदी के। निम्न में से कौन सी सही सुमेलित नहीं है, तो बी ऑप्शन इसमें गलत है, कौशल अहिछत्र यह बिल्कुल गलत है, अंग चंपा सही है, वत्स कौशाम्बी सही है, मत्स्य विराटनगर यह भी सही है, तो बी ऑप्शन कौशल अहिछत्र यह बिल्कुल गलत है। हम लोग इस सेक्शन को यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगले वीडियो में हम लोग इससे आगे कंटिन्यू करेंगे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बार देखिए, रिवीजन करिए और जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए और रिवाइज कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।